नमस्कार दोस्तों, मैं अपने YouTube channel PLC blogger में आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि LECTURE नंबर 15 है, LECTURE नंबर 14 में हमने timer के बारे में पढ़ा था और उसमें हमने प्रीसेट वैल्यू का कैलकुलेशन देखा था कि प्रीसेट वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करते हैं, और जिसमें लैच और अनलैच timer या फिर रिटेंटिव या नॉन, नॉन रिटेंटिव timer के बारे में पढ़ा था और उसमें काफ़ी अच्छे से हम लोगों ने कैलकुलेशन किया था लो स्पीड timer और हाई स्पीड timer का प्रीसेट वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, और उसके बारे में हमने काफ़ी अच्छे से समझा था कि लो स्पीड timer इसे क्यों बोलते हैं और हाई स्पीड timer क्या बोलते हैं और उनका रेंज क्या है, इसके बारे में काफ़ी हमने डिटेल में पढ़ा है। अगर उस LECTURE को आपने नहीं देखा है तो कृपया उस LECTURE को देख लीजिए, वो LECTURE बहुत इंपॉर्टेंट था। देन आफ्टर इस LECTURE पे मूव करिए। ओके दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर मेरी वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज का हमारा टॉपिक है on delay, on deley circuit, off delay circuit, timer interrupt by itself and by reset. दो रिसेट इंस्ट्रक्शन से भी इसे रीसेट करेंगे और टाइम, timer को interrupt हम उसके इटसेल्फ उस, उसी के आउटपुट से uh, हम timer को interrupt कर देंगे। मीन्स इसको हम ऑक्सिलरेटिंग circuit भी बोलते हैं, एक्सिलरेटिंग circuit विथ timer के साथ ये इसे हम ये भी बोलते हैं। और फोर्थ टॉपिक होगा हमारा timer extension. ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है in point of view timer, timer concept, concept से लेके ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये इन्हीं सब टॉपिक का आइडिया होगा आपके तो आगे आप बड़े-बड़े प्रोग्राम को आप बना पाओगे। वैसे हमारा LECTURE में भी फोर पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। अभी मैंने ये हमारा दूसरा LECTURE है जिसके मैंने timer का theory अभी भी मैं बता रहा हूँ। नेक्स्ट LECTURE में हम कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे और उससे भी नेक्स्ट LECTURE में हम कुछ एडवांस लेवल के प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे जो timer का बेस, बेस्ड पे होगा। और उस LECTURE में आपको पीडीएफ भी मिलेगा, पीडीएफ जिस पे क्वेश्चन बना होगा और उसको आपको सॉल्व करना होगा। अभी के लिए हम इस टॉपिक को समझते हैं कि on deley circuit का क्या मतलब है। ये, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट, जब भी आप timer यूज करोगे तो आपको ये पॉइंट बार बार सुनने को मिलेगा कि on deley circuit है, on delay timer है, मीन्स timer को interrupt करना है, फिर मीन्स timer को एक ही timer को बार बार मुझे चलाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा पड़ेगा। और ये हमारा timer x, टाइम, timer extension क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। मैं अभी इस पे आगे डिस्कस करता हूँ। तो वन बाय वन टॉपिक को हम शुरू करते हैं। on delay, हम पहले पढ़ते हैं on deley circuit क्या है। on delay का मतलब ऑन होगा on on delay circuit है तो ऑन होगा मीन्स डिले के साथ ऑन होगा, जैसे नाम से ही कंफर्म है। on delay, डिले होने में मीन्स ऑन होने में डिले लगेगा, कहने का मतलब ये है, तो इसीलिए हम on deley circuit बोले। on deley circuit का मीन्स जैसे कि हमारे कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपके पास एक स्विच है, या फिर मैं ये चाहता हूँ कि मेरे पास कोई आउटपुट है, वो स्विच ऑन करने के 20 सेकेंड, 30 सेकेंड, मे बी 1 मिनट, 2 मिनट, ये, अ, उसके बाद ऑन हो। मैं चाहता हूँ कि मेरे पास एक बल्ब है, मान लो एक बल्ब है और ये बल्ब 20 सेकेंड के बाद ऑन हो, जैसे मैं स्विच ऑन करूं उसके 20 सेकेंड के बाद ये ऑन हो। अच्छा, timer का यूज आप घर में इन्वर्टर या फिर ऐसे बहुत इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट लगे रहते हैं, तो स्विच ऑन करने के, अ, 1 सेकेंड, 2 सेकेंड, 3 सेकेंड के बाद आउटपुट वो ऑन करते हैं, तो मीन्स वो on deley circuit है, on deley circuit है मीन्स आउटपुट हमारा कुछ डिले के बाद ऑन होगा। मीन्स मैं आपको समझा दूं, जैसे आपने एक लेडर लॉजिक बना देते हैं, यहाँ पे हम एक स्विच ले लेते हैं जिसकी एड्रेसिंग एक्स जीरो दे देते हैं, पुश बटन। अच्छा, timer को फाइंड आउट करने के लिए इसके लिए एक इंस्ट्रक्शन आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ पे T M R space T, जो timer लिखना है हमारा, जैसे मैंने रात में क-, कल के LECTURE में बताया था कि timer का रेंज क्या है और कहाँ से कहाँ जनरल timer है, कहाँ से कहाँ सब रूटीन timer है और कहाँ से कहाँ एक्यूमुलेटिव timer है, कौन जनरल timer है, कौन स्पेशल timer, इन सब के बारे में बताया था। आप उस LECTURE को नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उस LECTURE को देखिए। मैं बार-बार आपसे रिक्वे-, आ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि उस LECTURE को आप लोग देखिए। मैं timer 0 ले लेता हूँ या फिर 1 ही timer ले लो, और हमको के की वैल्यू मीन्स मैं चाहता हूँ 20 सेकेंड के बाद ऑन हूँ, तो के की वैल्यू यहाँ पे प्रीसेट की वैल्यू कितना हम पुट करेंगे, 200। अच्छा, ये के की वैल्यू हम 200 क्यों पुट किए, इसका कैलकुलेशन, ये प्रीसेट की वैल्यू है, ये 200 हम क्यों लिए, इसका भी कैलकुलेशन मैंने पिछले ले-, पिछले LECTURE में किया है। ये जो मैंने timer यूज किया है इसका टाइम बेस 100 मिली सेकेंड है। ये 100 मिली सेकेंड या 10 मिली सेकेंड या 1 मिली सेकेंड क्या है, इसको आप LECTURE नंबर 14 में देखिए, ठीक है। अब इस, इस timer का आउटपुट हम कहाँ से मिलेगा, इस टी वन से ही आउटपुट मिलेगा, एनओ और एनसी के फॉर्म में मिलेगा, जैसे कि मैंने बताया था। तो इस टी वन का आउटपुट, इस timer का आउटपुट को हम टी वन के एनओ से ले लेते हैं, टी वन, और यहाँ पे एक आउटपुट वाई वन ऑन करा लेते हैं। अब देखिए ये हमारा on deley circuit है। जैसे ही एक्स जीरो को आप प्रेस करोगे तो ये, अच्छा इसको कंटिन्यूअस पावर सप्लाई की आवश्यकता होती है, तो एक्स जीरो को हमेशा के लिए आपको ऑन रखना पड़ेगा।
ऐसा नहीं कि एक बार ऑन किए तब तक timer चला फिर छोड़ दिए तो timer interrupt हो गया, वो जीरो पे चला गया। मीन्स अगर जनरल timer हो, नॉन लेच timer है तो जीरो पे चला जाएगा, लेच है तो फिर अपने वैल्यू को तो होल्ड कर लेगा। लेकिन अभी हम जनरल timer यूज कर रहे हैं जो नॉन लेच है, तो इसको पावर कंटिन्यूस पावर सप्लाई की आवश्यकता होगी। तो एक्स जीरो को जब आप ऑन कर दोगे तो ये timer चलने लगेगा। अच्छा, यहाँ पे के की वैल्यू जो एक्यूमुलेटर की वैल्यू जीरो से स्टार्ट होकर zero one two three four five six करते करते काउंटिंग करते करते दो सौ तक जाएगा। जब एक्यूमुलेटर वैल्यू प्रीसेट वैल्यू के बराबर होगी तभी जाके हमारा timer ये जो एनओ यूज किया हूँ एनसी में कन्वर्ट होगा और आउटपुट हमको मिलेगा। तो टी के दो सौ का मतलब ये हुआ कि ट्वेंटी सेकेंड के बाद हमारा ये timer ऑन होगा। जैसे ही ट्वेंटी सेकेंड हुआ, कंप्लीट हुआ, तो ये टी जीरो ऑन होगा। ऑन होने के बाद वाई जीरो हमारा ऑन होगा। तो वाई जीरो कितना स्विच प्रेस करते के कितने समय के बाद ऑन हुआ, ट्वेंटी सेकेंड के बाद ऑन हुआ। ये टाइम कुछ भी हो सकता है, ये आप पे डिपेंड करेगा। तो ट्वेंटी सेकेंड के बाद ये ऑन हुआ तो इसे on deley circuit हम बोलेंगे। इस circuit को on deley circuit बोलेंगे कि मेरा जो आउटपुट ऑन हो रहा है ट्वेंटी सेकेंड के बाद आउटपुट ऑन हो रहा है। अच्छा, अब हम सेकेंड क्या था, off delay circuit, off delay circuit. अच्छा, जैसे कि ऑफ, ऑफ कुछ डिले के बाद हो, मीन्स off delay का मतलब कि डिले हो ऑफ होने में, ऑफ कुछ डिले के बाद हो जाए, ठीक है। मीन्स इनिशियल आउटपुट हमारा ऑन हो और ऑफ कुछ डिले के बाद हो जाए। मीन्स जैसे ही स्विच प्रेस करूं उसके 20 सेकेंड 30 सेकेंड के बाद हमारा आउटपुट ऑफ हो जाए, इसे off deley circuit बोलते हैं या off deley circuit इसे हम बोलेंगे। जैसे एक्स, एक्स जीरो स्विच ले लिया और यहाँ पे एक timer यूज कर लिया। timer के लिए टी एम आर स्पेस दोगे आप, टी टू timer ले लिए और फिर स्पेस के अगर 50 लिख दिए, मीन्स 5 सेकंड के लिए हमारा ये timer चलेगा, ठीक है। अब इस timer के एनसी से हम आउटपुट ले लिए, टी टू के एनसी से हम एक आउटपुट वाई टू ले लेते हैं, वाई टू को ऑन करा लेते हैं। अब इस circuit को समझिए, इस circuit को off deley circuit हम बोलते हैं। देखिए कैसे, जैसे ही आप प्रोग्राम को रन करोगे, एक timer टी टू का एनसी है, आउटपुट हमारा ऑन हो जाएगा। जैसे ही आप प्रोग्राम रन करोगे आपका वो आउटपुट तुरंत ऑन हो जाएगा। अब देखिए ऑफ आपको कितने पाँच सेकंड के बाद, मैं चाहता हूं कि मेरा जैसे ही स्विच प्रेस करूं उसके पाँच सेकंड के बाद आउटपुट हमारा ऑफ हो जाना चाहिए। तो ये तो जैसे ही circuit आप रन कराओगे तो ये वाई जीरो ऑन हो जाएगा, क्योंकि ये तो एनसी मैंने यूज किया है, timer टी टू का एनसी यूज किया। अच्छा, एनसी किसी भी चीज़ का हो, चाहे स्विच का हो या फिर किसी चीज़ का, एनसी है, मीन्स जैसे प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो ये देखो एनसी है तो यहाँ कनेक्शन है, पावर का फ्लो हो जाएगा और आउटपुट आपका ऑन हो जाएगा। जैसे ही प्रोग्राम रन करेंगे आउटपुट हमारा ऑन हो गया, ठीक है। और मैं चाहता हूँ स्विच प्रेस करने के पाँच सेकंड के बाद आउटपुट हमारा ऑफ हो जाए, क्योंकि off deley circuit है। इससे पहले तो अब देखिए, अभी मैं बता रहा हूँ, एक्स जीरो को जैसे ही प्रेस करेंगे हमारा timer ये चलने लगेगा।
timer चलते चलते जब एक्यूमुलेटर वैल्यू प्रीसेट वैल्यू के बराबर हो जाए, मीन्स के यहाँ पे 50 हो जाता है, तो वैसे जैसे ही timer ये 50 तक पहुंच जाएगा, पाँच सेकंड ये टाइमिंग इसका कंप्लीट हो जाएगा, तो ये timer एक्टिव हो जाएगा हमारा। ये जैसे ही timer एक्टिव होगा तो इसका जो एनसी है वो एनओ में कन्वर्ट होगा। पाँच सेकंड के बाद इस timer का एनओ एनसी में कन्वर्ट होगा, एनसी है तो एनओ में कन्वर्ट हो जाएगा, एनओ में कन्वर्ट होते ही ये ओपन हो जाएगा, आउटपुट हमारा ऑफ हो जाएगा। मीन्स जैसे ही ये timer एक्टिव होगा, पाँच सेकंड के बाद ये timer हमारा एक्टिव होगा। एक्टिव होने पे मैंने इसका एनसी यूज किया है तो एक्टिव होते ही timer का एनसी एनओ में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये एनसी मैंने यूज किया तो एनओ में कन्वर्ट हो जाएगा, सप्लाई ओपन circuit बन जाएगा और आउटपुट हमारा ऑफ हो जाएगा। मीन्स पहले में क्या था कि कुछ समय स्विच प्रेस करने के कुछ समय के बाद बीस सेकंड के बाद हमारा आउटपुट ऑन हो रहा था, ठीक है, ऑन हो गया था। और off delay circuit में स्विच को प्रेस करने के पाँच सेकंड या दस सेकंड के बाद अब हमारा सर आउटपुट ऑफ हो रहा है, तो इसे off delay circuit बोलते हैं। थर्ड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑक्सिलरेटिंग circuit या फिर ऑक्सिलरेटिंग circuit विथ timer, ठीक है, या फिर timer को interrupt कैसे कर देंगे। अच्छा, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी आप timer पढ़ते हैं तो timer को interrupt करना पड़ जाता है, क्योंकि एक ही timer को बार बार साइक्लिक हमको करना पड़ता है। साइक्लिक का कहने का मतलब हमारे पास एक ही timer है और बार बार चले, ठीक है, कि जैसे कि पाँच सेकंड या फिर दस सेकंड के लिए मैंने टाइम फिट कर दिया दस सेकंड के लिए, तो दस सेकंड कंप्लीट हो गया, फिर interrupt हो जाए, फिर वो जीरो से फिर एक सेकंड से दस सेकंड तक काउंटिंग करें, फिर interrupt हो जाए और फिर वो दस सेकंड तक काउंटिंग करें, मीन्स इनफाइनाइट टाइम तक ये प्रोसेसेस प्रोसेस ऑन रहे, मीन्स उसको हम interrupt बोलते हैं। Interrupt तीन तरीके से करेंगे जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि आने वाले आगे जो हम क्वेश्चन न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे उसमें हमको timer को interrupt करना बहुत बहुत ज़रूरी हो जाता है। कई ऐसे लॉजिक बन जाते हैं, कई ऐसे प्रोग्राम बनते हैं जिसमें मैक्सिमम टाइम हमको timer को interrupt करना पड़ेगा। जैसे कि आप आगे एग्जाम्पल यूज करोगे, जैसे ट्रैफिक लाइट ही है, उसमें देखिए जो रेड बत्ती या फिर रेड लाइट या फिर ग्रीन या येलो लाइट होता है वो बीस ट्वेंटी सेकेंड के लिए ऑन होता है या फिर थर्टी सेकेंड के लिए ऑन होता है, फिर ऑफ होता है, फिर वो circuit ट्वेंटी सेकेंड के लिए ऑन होता है। मीन्स वो बार बार ऑन रहता है ट्वेंटी फोर आवर्स ट्रैफिक पे, मीन्स ट्रैफिक लाइट जल रहा होता है, ट्वेंटी फोर आवर्स जलते रहता है, वो बार बार एक ही प्रोग्राम को बार बार रिपीट करता रहा है। मीन्स हमारा timer वहाँ पे interrupt है, बार बार वो एक ही वैल्यू को रोटेट करा रहा है, मीन्स साइक्लिक कर रहा है। तो इसीलिए interrupt interrupt कैसे किया जाता है ये समझना आपके लिए बहुत जरूरी हो जाता है। Timer का interrupt, timer it self, तीसरा पॉइंट था, इन पॉइंटों को मैं मिटा देता हूँ। तीसरा पॉइंट था हमारा, वेट, by it itself and also reset के द्वारा, रीसेट के द्वारा रीसेट इंस्ट्रक्शन को यूज करके हम timer को interrupt करेंगे, ठीक है। अच्छा, सेट और रीसेट का कंसेप्ट मैंने LECTURE नंबर में भी ट्वेल्व में, ट्वेल्व या थर्टीन में मैंने बताया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट LECTURE था सेट रीसेट का कंसेप्ट, और उस पर कुछ मैंने न्यूमेरिकल सॉल्व किए थे। अगर आप उस LECTURE को नहीं देखें तो कृपया उस LECTURE को देख लीजिए, इंपॉर्टेंट LECTURE है वो। timer को interrupt कैसे करेंगे, अब देखिए, जैसे अगर timer को इटसेल्फ उसी के timer से विदाउट रीसेट इंस्ट्रक्शन यूज किए हुए मैं चाहता हूँ timer को interrupt कर दें, तो उसके लिए देखिए आप कोई भी एक timer है हमारा, तो timer का एनसी हम ले लेते हैं। मान लो ये timer टी जीरो है और यहाँ से हम एक timer ले लेते हैं T M R space T zero space K hundred, means के प्रीसेट की वैल्यू हंड्रेड मैंने दे दिया है। ये जो timer है interrupt हो गया, ये timer interrupt होगा, ये टाइम इनफाइनाइट तक चलेगा, ये timer हमारा इनफाइनाइट तक ये काउंटिंग करते रहेगा, interrupt हो गया। जैसे देखिए, जैसे ही आप प्रोग्राम रन करोगे, ये एनसी है, timer को कांस्टेंट पावर सप्लाई चाहिए तो एनसी है तो पावर फ्लो होगा और timer ये चलने लगेगा। जैसे ही timer हंड्रेड लिखने का मतलब हंड्रेड मिली सेकेंड का ये timer है जिसका टाइम बेस। अच्छा, पीछे मैं बताया था टाइम बेस क्या है, और एक, एक और टर्मिनोलॉजी में बता देता हूँ। टाइम बेस बोले कोई या फिर टाइम बेस बोले या फिर resolution, time resolution, time resolution एक ही है। कोई टाइम बेस बोलता है, कोई टाइम रेजुलेशन बोल देता है, तो आप वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना कि टाइम बेस क्या है और टाइम रेजुलेशन क्या है, दोनों एक ही टर्मिनोलॉजी है, बस डिफरेंट डिफरेंट नाम है इसके, मतलब एक ही है। जैसे ही प्रोग्राम रन करेंगे टी जीरो एन सी है, ये timer चलने लगा। दस सेकेंड के बाद ये हमारा timer एक्टिव हो जाएगा। दस सेकेंड के बाद timer हमारा एक्टिव होगा, तो timer टी जीरो का जो एन ओ है वो एन सी में कन्वर्ट हो जाएगा, और टी जीरो, ठीक है, टी जीरो का जब timer एक्टिव होगा तो एन सी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एन ओ में। मीन्स ऐसे समझ लो, इसको छोड़ो, जब टी जीरो timer जब हमारा एक्टिव टाइम, जब timer हमारा एक्टिव होगा मीन्स एन ओ एन सी में कन्वर्ट हो जाएगा, एन सी एन ओ में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जैसे ही हमारा timer दस सेकंड कंप्लीट हुआ तो टी जीरो, ये timer टी जीरो एक्टिव होगा, तो टी जीरो का मैंने एन सी यूज किया है तो एन सी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एन ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। एन ओ में कन्वर्ट होते ही ये timer को पावर सप्लाई ज़ीरो मिल जाएगा। जब ये एनओ में कन्वर्ट होगा तो एनओ बन जाएगा, तो ये timer interrupt हो गया, timer को सप्लाई नहीं मिला, मीन्स डिसकंटिन्यूअस। यहाँ पे एनओ है तो कहाँ timer को सप्लाई मिला, मीन्स timer फिर ज़ीरो हो जाएगा। फिर के जीरो से काउंटिंग स्टार्ट कर देगा, के जीरो से काउंटिंग स्टार्ट कर देगा। जब के जीरो से काउंटिंग स्टार्ट कर देगा तो ये एनसी बना रहेगा। जैसे ही दस सेकेंड के कंप्लीट हुआ, दस सेकेंड के बाद फिर ये एनओ बन जाएगा, फिर ये timer ज़ीरो हो जाएगा, फिर ये इनफाइनाइट टाइम तक ये हमारा प्रोसेस कंटिन्यू रहेगा। तो ये timer क्या हो गया, interrupt हो गया। Interrupt it self खुद ही अपने आउटपुट से ही interrupt हो गया है। तो इसे it self मैंने इसीलिए लिखा है कि timer खुद ही अपने, अपने ही वैल्यू से interrupt हो गया है। एक दूसरा पहला तरीका का interrupt interrupt था, सेकंड तरीके का interrupt मैं बता देता हूँ कि timer को कैसे interrupt करते हैं। वेट करिए थोड़ा सा, मैं इसको मिटा दूँ। टाइप का interrupt interrupt हम पढ़ते हैं कि सेकंड टाइप किस तरह से interrupt करते हैं। मान लो यहाँ पर उसमें स्विच इनपुट स्विच नहीं लगाया था, वो खुद ही interrupt. यहाँ पर मैंने स्विच लगा लिया और यहाँ पर एक timer यूज कर लिया, T M R space T three, कुछ भी हो सकता है, ये मैंने बताया था कि कितने से कितने रेंज तक होता है। टी थ्री के मैं मान लेता हूँ टेन मिली टेन सेकेंड का timer है, टेन सेकेंड का यहाँ पे एक timer मैंने यूज कर लिया, ठीक है। और टेन सेकेंड के बाद ये timer एक्टिव होगा तो इसका टी मैं टी थ्री यूज कर लिया, तो टी थ्री का एन ओ यूज कर लिया कि दस सेकेंड के बाद जैसे ही एक्टिव होगा तो ये एन सी एन ओ से एन सी में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ पे हमारा एक आउटपुट वाई जीरो मान लेता हूँ, ये ग्लो हो जाएगा। ये हमारा प्रोग्राम है। अभी इसमें timer हमारा interrupt नहीं हुआ है। जैसे ही एक्स जीरो को आप प्रेस करोगे ये timer चलने लगेगा। दस सेकेंड के बाद, टेन सेकेंड के बाद ये timer हमारा एक्टिव हो जाएगा। तो एक्टिव होते टी टी थ्री का जो मैंने एनओ यूज किया एन सी में कन्वर्ट हो जाएगा और पावर का फ्लो होगा और हमारा आउटपुट ऑन हो जाएगा, ठीक है। Timer interrupt नहीं हुआ। Timer को interrupt करने के लिए जब वाई जीरो ऑन होगा तो इसका मैं एन सी यहाँ पे यूज कर लेता हूँ, वाई जीरो का एन सी। अब प्रोग्राम को समझिए, अब timer हमारा interrupt हो गया। देखिए कैसे, जैसे ही एक्स जीरो को, अब शुरुआत से समझते हो, जैसे ही एक्स जीरो को प्रेस करोगे, ऑन कर दोगे, कांस्टेंट पावर सप्लाई चाहिए तो एवरी टाइम इसको ऑन रखोगे तो ये हमेशा ऑन रहेगा, तो ये ए भी एन सी है, पावर का फ्लो हो जाएगा और ये timer चलने लगेगा। दस सेकेंड के बाद ये timer एक्टिव होगा, दस दस सेकेंड के बाद, टेन सेकेंड के बाद ये timer का एनओ यूज किया तो एनसी बनेगा और आउटपुट ग्लो हो जाएगा, आउटपुट ऑन होगा। जैसे ही आउटपुट ऑन हुआ तो आउटपुट का मैंने एनसी यहाँ पे यूज किया है, तो जैसे ही आउटपुट ऑन होगा तो इसका एनसी ये एनओ में कन्वर्ट हो जाएगा, एनओ में कन्वर्ट हो जाएगा और ये timer को जीरो सप्लाई मिल गई। जीरो सप्लाई मिलने का मतलब ये नॉन लेच timer है, फिर ये जीरो पा जाएगा, के जीरो मीन्स प्रीसेट, इसका एक्यूमुलेटर की वैल्यू के जीरो हो जाएगी, जीरो पे आ गया। फिर अब तो जैसे ही ये timer कटा, ये हमारा जीरो पे timer आ गया, मीन्स अब ये एन एनओ है तो एनओ में कन्वर्ट हो जाएगा, ये जब तक timer एक मीन्स ये ऐसा समझिए, जितने समय तक ये timer एक्टिव रहेगा उतना ही समय तक इसका एनओ एनसी में बना रहेगा। जैसे ही timer डीएक्टिवेट हुआ डीएक्टिवेट हुआ तो ये एनओ है तो एनओ में ही रह जाएगा। ये जब तक मीन्स प्रीसेट की value accumulator value preset value के बराबर हो जाती है तो timer एक्टिव होता है। Timer एक्टिव होने के बाद एनओ एनसी में कन्वर्ट होता है। अगर timer डीएक्टिवेट हो गया, ठीक है, तो इसका एनओ एनओ में ही रह जाएगा और एनसी है तो एनसी में ही रह जाएगा। तो मैंने एनओ यूज किया तो एनओ रह जाएगा, आउटपुट हमारा ऑफ होगा। आउटपुट ऑफ होते ही आउटपुट का मैंने एनसी यूज किया था, फिर हमारा timer चलने लगा, क्योंकि एक्स जीरो तो ऑलवेज ऑन ही है, इसको तो आप ऑलवेज कांस्टेंट पावर सप्लाई देना है तो इसको ऑन ही रखेंगे। फिर ऐसे ही फिर दस सेकंड के लिए चलेगा, दस सेकंड के बाद टी थ्री एक्टिव होगा, आउटपुट ऑन होगा। आउटपुट के ऑन होते ही हमारा आउटपुट का एनसी मैंने यूज किया, एनओ में कन्वर्ट होगा, timer हमारा बार बार interrupt होगा। इस तरह सेकेंड टाइम का हम timer interrupt कर देते हैं। थर्ड टाइप हम रीसेट इंस्ट्रक्शन को यूज करके timer को interrupt करेंगे। तो सेकेंड टाइप का interrupt कैसे करेंगे उसको आप देख लीजिए, मैं थोड़ा सा इसको मिटा दूं। इन सब पॉइंट को हम आगे बहुत आगे जो प्रोग्रामिंग करेंगे इन सब में यूज करेंगे इसका, आप लोग अच्छे से ध्यान से समझिए इस बात को। अब timer को interrupt करेंगे रीसेट इंस्ट्रक्शन से, क्योंकि जब आप भी आप timer यूज करोगे, पढ़ोगे, वहाँ पे आपको एक रीसेट इंस्ट्रक्शन यूज करना पड़ जाता है साइक्लिक प्रोसेस के लिए कि timer हमारा रीसेट हो जाए और बार बार उस वैल्यू को रिपीट करते रहे, मीन्स साइक्लिक करते रहे, तो वहाँ रीसेट इंस्ट्रक्शन का यूज कर सकते हैं। ऊपर वाले भी जो मैंने दो तरीके से बताया इंस्ट्रक्शन, उसको भी आप यूज कर सकते हो, इसको भी यूज कर सकते हो अकॉर्डिंग टू प्रोग्राम कि वहाँ पे किस टाइप का रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार आप interrupt timer को करोगे। सेकेंड टाइप का थर्ड टाइप का interrupt ऐसे होता है, जैसे एक्स जीरो आप स्विच ले लीजिए, यहाँ पे T M R T M R space T three के वन फिफ्टी ले लेता हूँ, एक सौ वन फिफ्टी मीन्स ये फिफ्टीन सेकेंड के लिए timer चलेगा। ये कैसे फिफ्टीन सेकेंड के लिए चलेगा इसका कैलकुलेशन मैं करके दिखाया हूँ, कृपया उस LECTURE को देख लीजिए। इसको दो तरीके से interrupt किया जा सकता है, ठीक है। अब जैसे ही अब इसके आउटपुट टी थ्री से हम रीसेट आर एस टी, अच्छा रीसेट इंस्ट्रक्शन कैसे यूज करते हैं मैंने आपको बता रखा है, अगर नहीं आइडिया चल रहा तो उसको आप LECTURE नंबर थर्टीन में भी होगा या ट्वेल्व थर्टीन उसको देख लीजिए। रीसेट किस timer को रीसेट करना है, टी थ्री को, ऐसे ये भी हमारा interrupt timer हो गया। कैसे, जैसे ही एक्स जीरो को प्रेस करके ऑन कर दोगे timer हमारा चलने लगेगा। पंद्रह सेकंड तक हमारा timer चलने के बाद पंद्रह सेकंड के बाद ये हमारा timer एक्टिव होगा। एक्टिव होते ही इसका एनओ timer का टी थ्री का एनओ एनसी में कन्वर्ट होगा। एनसी में कन्वर्ट होते ही इस रीसेट इंस्ट्रक्शन को एक पल्स मिल जाएगा, मीन्स रीसेट इंस्ट्रक्शन को करंट मिलेगा, मीन्स पावर मिलेगा, टी थ्री को रीसेट कर देगा। टी थ्री यही timer है, रीसेट हो जाएगा। जैसे ही ये रीसेट होगा तो मीन्स एक्यूमुलेटर वैल्यू दो, एक, एक सौ पचास से जीरो पर आ जाएगी। फिर जीरो पे ये आते ही ये हमारा ऑलवेज ऑन है, फिर ये हमारा timer चलने लगेगा। फिर जैसे ही पंद्रह सेकंड के बाद ये timer एक्टिव होगा और फिर जैसे ही एक्टिव होगा रीसेट को एक पल्स मिलेगा और फिर ये हमारा timer off हो जाएगा। और, और एक दूसरे तरीके से भी इस timer को रीसेट कर सकते हो, ये खुद हो रहा है, इटसेल्फ हो रहा है। अगर आप चाहते हो मैनुअली रीसेट करना, इस timer को चाहते हो मैनुअली रीसेट करें, एक बार timer एक्टिव हो गया और timer से आपने कोई आउटपुट यहाँ पे ले लिया, आउटपुट इस timer से कोई आपने एक आउटपुट वाई जीरो ऑन करा लिया, ठीक है। अब आप चाहते हो इस timer को खुद इट सेल्फ, मतलब इट सेल्फ इसे रीसेट करना, मतलब मैनुअली आप चाहते हो कि इसे रीसेट करें, ये ऑटोमेटिक हो रहा था, अपने आप रीसेट हो रहा था। इससे पहले मैंने दोनों इंस्ट्रक्शन बताया, दोनों में अपने आप रीसेट हो रहा था, ऑटोमेटिक हो रहा था। अब आप मैनुअली चाहते हो इसे interrupt करना तो यहाँ पे एक स्विच यूज कर लो एक्स वन, और यहाँ से reset instruction R S T, और किसको, किस timer को interrupt करना चाहते हो रीसेट, टी थ्री को। अब ये आपका प्रोग्राम बन गया। इस प्रोग्राम में आप timer को खुद ही रीसेट करोगे मैनुअली, ऐसा नहीं कि अपने आप ऑटोमेटिक होगा। इसको आप मैनुअली रीसेट करोगे तो मैनुअली रीसेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको एक पुश बटन लगाना पड़ेगा। जैसे कि मैंने एक्स वन एक पुश बटन लगा लिया एनओ टाइप का, जैसे ही प्रेस करोगे रीसेट इंस्ट्रक्शन एक्टिव होगा और इस timer टी, टी थ्री को रीसेट करेगा। क्योंकि रीसेट किसे करना है, टी थ्री को, मैंने एड्रेसिंग दे रखा है कि टी थ्री को रीसेट करना है, तो ये मैनुअली हो जाएगा। अगर इसको आप नहीं यूज कर रहे हो तो ये ऑटोमेटिक प्रोसेस है, खुद रीसेट होते रहेगा। तो हम ऑटोमेटिक रीसेट वाला प्रोसेस यूज करते हैं क्योंकि बार बार हम रीसेट करेंगे नहीं। अब जो ट्रैफिक लाइट या फिर बहुत सारे प्रोग्राम अभी बना है, हम अब आगे बना के भी दिखाएंगे आपको प्रोग्राम, उसमें आप बार बार खुद ही नहीं रीसेट करोगे, आप ऑटोमेटिक वो रीसेट होते रहे, फिर चलते रहे, रीसेट होते रहे, चलते रहे, ऐसा प्रोसेस बनाएंगे। तो अगर आप मैनुअली रीसेट करना चाहते हो तो इसको यूज कर लो, अगर अदरवाइज आप चाहते हो कि ऑटोमेटिक हो तो आपको इसको यूज नहीं करना पड़ेगा, आपको रीसेट खुद ही ऑटोमेटिक करना पड़ेगा। इसके लिए timer थ्री का आउटपुट ले लो और यहाँ पर रीसेट इंस्ट्रक्शन वाई थ्री से यूज कर लो, जैसा मैंने दिखाया। तो इस तरह का interrupt कर सकते हो timer का। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट था। अब हम पढ़ते हैं time time extension, means time को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। फोर्थ टॉपिक देखते हैं। फोर्थ टॉपिक क्या था, टाइम टाइम एक्सटेंशन का क्या मतलब है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है टाइम एक्सटेंशन करना, कि टाइम को कैसे हम एक्सटेंशन कर सकते हैं, मीन्स बढ़ा सकते हैं कैसे। जैसे कि आप डब्ल्यू पी एल सॉफ्टवेयर में जो भी timer यूज करते हो, ये timer जो भी हम timer यूज करते हैं वो 16 बिट का होता है, जैसे मैंने बताया था 16 बिट का क्या मतलब है, 16 बिट 32 बिट क्या होता है, मीन्स इसका ये timer 16 बिट का है तो क्या इसका लिमिटेशन है, ये इसके बारे में मैंने काफ़ी डिटेल में बताया लेक्चर नंबर 13 में भी थर्टीन, थर्टीन हाँ थर्टीन है, उसको आप कृपया देख लीजिए अगर आप नहीं देखें तो। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं जो भी लेक्चर पीछे का बता रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं सम-, मेरे हिसाब से जो मैं पीछे लेक्चर पढ़ाते आया हूँ वो पीछे का लेक्चर पे ही आगे वाला लेक्चर डिपेंड है, इसीलिए मैं इस तरह का लेक्चर बन, आ, इसका सीरीज रखा हूँ ताकि पीछे वाला लेक्चर आप पढ़ते आओगे आगे आपको समझ में आते जाएगा। तो ये 16 बिट का timer है, two to the power sixteen means पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस। तो मैंने जिसमें बताया था कि क्या लिमिटेशन है, मीन्स एक्स एक्सिस पे रिप्रेजेंट करोगे तो माइनस एक्स एक्सिस प्लस का एक्स एक्सिस, इस पे माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ डिवाइड बाई टू करोगे, टू पार्ट में स्प्लिट करते हैं क्योंकि साइन और साइंड नंबर होता है, और ये मैंने लेक्चर नंबर उसमें बताया है थर्टीन में। अच्छा ठीक है, एक बार और थोड़ा सा बता देता हूँ। बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ टू प्लस का बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ मीन्स जीरो इंक्लूड होता है, यहाँ पे जीरो है, ये जीरो है, तो माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ सात सौ अड़सठ से बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक वैल्यू जाती है। टाइम हमारा निगेटिव नहीं होता है तो हम निगेटिव को हम इग्नोर करेंगे, निगेटिव नंबर को इग्नोर करेंगे। टाइम हमारा हमेशा पॉजिटिव होता है। जैसे कि आप रेलवे का टाइम देखते हो zero to twenty four hours, ऐसा नहीं है कि माइनस गए होंगे तो निगेटिव टाइम, टाइम की वैल्यू निगेटिव नहीं होती, तो निगेटिव को हम इग्नोर करते हैं, इतनी वैल्यू लेते हैं। मीन्स हमारा जो timer है वो बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ प्रीसेट वैल्यू को एग्जिस्ट करेगा, इससे ज़्यादा एग्जिस्ट नहीं करेगा, क्योंकि हमारा ये timer सिर्फ 16 बिट का 32 बिट का तो timer है नहीं, तो 16 बिट का timer है। अब हमको टाइम बढ़ाना है तो हम कै-, कैसे टाइम को बढ़ाएंगे? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं इसका कैलकुलेशन करके आपको समझा रहा हूँ, वेट करिए, आपको यहाँ से पता चलेगा कि 16 बिट का क्या मायने है थोड़ा सा और इसके क्या लिमिटेशन। अच्छा मैंने ये बताया था रात, अ, कल के लेक्चर में, लेक्चर नंबर 14 में, कि अगर ये प्रीसेट की वैल्यू है, अगर हमारा T M R space T, T मान लो कुछ भी है और यहाँ पे के एन होता है, एन मीन्स प्रीसेट वैल्यू, अगर यहाँ के की वैल्यू हम बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ दे दें, बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ दे दें, तो इस timer ये वैल्यू को एग्जिस्ट कर लेगा। मीन्स ये अगर प्रीसेट वैल्यू आपका प्री सेट वैल्यू जो बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ है, ये, ये मिनट में कितनी मिनट होता है? जब मैंने रात कैलकुलेशन, सॉरी पिछले लेक्चर में कैलकुलेशन करके दिखाया था, चौवन दशमलव छः मिनट है। अगर इस timer को आप एक timer यूज कर लिए, जैसे यहाँ पे एक timer यूज कर लिए एक्स जीरो और यहाँ पे एक timer यूज कर रहे हो, यहाँ पे जो के की वैल्यू आप पुट करते हो, अगर टेन पुट करते हो तो बोलते हो कि दस सेकेंड चलेगा, अगर टू हंड्रेड पुट करते हो तो ट्वेंटी सेकेंड बोलते हो चलेगा। अगर हम के की वैल्यू प्रीसेट की वैल्यू हम अगर बत्तीस हजार सात सौ सड़सठ पुट कर दे तो ये कितने सेकंड के, कितनी मिनट के लिए timer चलेगा? तो जब आप इसका कैलकुलेशन करोगे तो चौवन दशमलव छः मिनट के लिए हमारा ये timer चलेगा। या फिर इतने समय तक आप आउटपुट को ऑन करा सकते हो, या फिर इतने समय के बाद मैं चाहता हूं कि इतने सेकंड के बाद आउटपुट को आप ऑफ करा सकते हो, या फिर इतने समय के बाद आउटपुट को ऑन करा सकते हो। तो मीन्स इस timer का लिमिट है कि चौवन दशमलव छः ही मिनट के अंदर में ये प्रोसेस ऑन रखेगा, या फिर आधे घंटे के लिए। तो चौवन दशमलव छः मिनट से पहले ही क्या ये प्रोसेसिंग, ये timer एग्जिस्ट करेगा। अगर मैं ये कहूँ आप लोगों से इसका, अच्छा चौवन दशमलव छः मिनट कैसे आया, LECTURE नंबर 14 में विजिट कीजिए, मैंने उसमें कैलकुलेशन काफ़ी ज़्यादा करके दिखाया है। यहाँ पे करूँगा तो LECTURE काफ़ी बड़ा हो जाएगा, तो आप उस LECTURE को देख लीजिए। अच्छा चौवन दशमलव छः, अगर मैं ऐसा बोलूँ कि एक मेरे पास आउटपुट है, उसको स्विच प्रेस करने के एक घंटे के बाद वो ऑन हो, या फिर वो एक घंटे तक ऑन हो। जैसे ही मैंने स्विच प्रेस किया तो स्विच प्रेस करते ही हमारा आउटपुट ऑन हो जाए और एक घंटे के बाद हमारा switch off means bulb off हो जाए, तो आप कैसे यूज करोगे इस timer के हेल्प से? कि आप एक घंटे का टाइम ले सकते हो? नहीं, ये timer सिर्फ चौवन दशमलव छः मिनट का ही टाइम देगा, इससे ज़्यादा आप timer, टाइम की वैल्यू नहीं देगा। जैसे ही आप बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ है, इसकी मैक्सिमम लिमिट है, मैक्सिमम लिमिट है। Timer इतनी वैल्यू को प्रीसेट वैल्यू को एग्जिस्ट करेगा। अगर जैसे ही आप एक भी जोड़ दे, बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ के बजाय अड़सठ कर दिए, तो ये इनपुट एरर दिखाएगा। आप करके भी देख सकते हो, वैसे मैं करके दिखाऊंगा, आप खुद भी करके देख सकते हो। एक जैसे ही बढ़ा तो ये क्या हुआ, ये ऑफ इनपुट एरर दिखा देगा। मीन्स चौवन दशमलव छः मिनट से तो आगे जाएगा नहीं। हमारा एप्लीकेशन ये है कि स्विच ऑन करने के एक घंटे के बाद लाइट हमारा ऑफ हो जाए, मीन्स एक घंटे का टाइम लगाना पड़ेगा, एक घंटे का timer लगाना पड़ेगा। तो हमारा timer तो ये तो सिर्फ चौवन दशमलव छः मिनट का है, तो अब क्या करेंगे हम, अब हम एक घंटे का कैसे टाइम हम लेंगे? तो इसीलिए हमको timer को एक्सटेंशन करना पड़ेगा, इस टाइम के रेंज को हमको बढ़ाना पड़ेगा। वो हम कैसे बढ़ाएंगे ये मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ आपको। यहाँ पे देखिए, आप एक स्विच जैसे ही, मतलब हम जब चाहते हैं तभी हमारा timer चले, तो इसके लिए इनपुट एक स्विच लगा दिया और यहाँ पे एक टी एम आर timer लगा दिया और स्पेस हम टी वन एक timer ले लेते हैं और के, ठीक है, के की वैल्यू कुछ भी ले लेते हैं, मान लीजिए मैक्सिमम जो वैल्यू है वही हम ले लेते हैं, बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ ये वैल्यू ले लिए।
अब देखिए जैसे एक्स जीरो को प्रेस करेंगे ये timer एक्टिव हमारा कब हो जाएगा, जब इसकी प्रीसेट वैल्यू एक्यूमुलेटर वैल्यू के बराबर हो जाए तो टी जीरो का ये कितने मिनट के बाद ये, ये इतनी वैल्यू काउंटिंग कर लेगा, चौवन दशमलव छः मिनट में, छः मिनट के बाद ये timer एक्टिव होगा। तो उसके बाद ये यहाँ इसका जो आउटपुट हम टी वन timer है तो टी वन timer से ले लेते हैं, क्योंकि अभी तक तो हमारा ये चलेगा। मैं चाहता हूँ कि आउटपुट या फिर एक घंटे के बाद ऑन हो, मैं जैसे ही बटन प्रेस करूँ उसके एक घंटे के बाद आउटपुट ऑन हो, तो उसके लिए भी ये हम बना रहा है। और चाहते हो कि एक ही घंटे तक चले, एक घंटे के बाद बंद हो जाए, तो आप खुद भी बना लोगे। देख लो आगे इसको समझ लो। जैसे ही चौवन दशमलव छः मिनट के बाद ये timer का एनओ जो है एनसी में बनेगा, यहाँ से फिर हम एक और timer यूज कर लेते हैं। Timer का कैस्केडिंग कर रहा हूँ, कैस्केडिंग क्या है, LECTURE नंबर फिफ्थ को विजिट कीजिए। अब यहाँ पे एक और timer ले लिया, T M R space space T two और फिर के। अब यहाँ पे जो वैल्यू आप पुट करना चाहते हो, अगर एक घंटे के लिए आप चाहते हो कि मेरा timer एक घंटे के लिए चले तो ये चौवन दशमलव छः मिनट के लिए चला। तो अब, अब एक आपको 60 मिनट चलाना होगा तभी तो एक घंटे होगा, तो चौवन दशमलव छः मिनट आप ये timer चला दे चल जाएगा, तो बाकी बचा हुआ जो मिनट है वो ये timer चलेगा, तो वो कैसे निकालोगे। अच्छा सिक्सटी एक घंटे चलाना है तो सिक्सटी मिनट, सिक्सटी मिनट में चौवन दशमलव छः को माइनस कर लो, यहाँ पे एक पॉइंट लगा के जीरो कर लोगे तो ये फोर हो जाएगा और यहाँ पे नाइन फाइव जीरो मीन्स कुछ भी नहीं, फाइव पॉइंट फोर मिनट मीन्स आपको 5.4 मिनट के लिए timer यूज करना पड़ेगा। ये जो हम timer यूज करेंगे इसमें प्रीसेट की वैल्यू कितने देंगे, 5.4 मिनट के लिए, 5.4 मिनट के लिए timer चलेगा। तो 5.4 मिनट है, इसको प्रीसेट वैल्यू कैसे फाइंड आउट करोगे, ये तो मिनट में है, हमको प्रीसेट वैल्यू यहाँ पे के की वैल्यू पुट करेंगे तभी ना उतने समय तक timer चलेगा। तो ये हमारा मिनट है, मिनट से प्रीसेट वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। वैसे मैंने इसका कैलकुलेशन LECTURE नंबर 14 में करके रखा है ताकि आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, इसीलिए मैंने LECTURE नंबर 14 में काफ़ी कुछ बता दिया था timer के बारे में, ताकि आगे आपको कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो। तो ऐसे मैं एक बता देता हूँ, ये क्या है हमारा 5.4 मिनट है, तो इसको सेकेंड में बदल लो, क्योंकि हम जो फार्मूला बताया था आपको, और desire value equal to second में equal to preset value multiply by time base या टाइम रेजुलेशन। तो इसका टाइम बेस 100 मिली सेकेंड को मैं मान के चलता हूँ, 100 मिली सेकेंड है तो 60 मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, मीन्स ये हमारा सेकेंड में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए इसका मैं कैलकुलेशन कर देता हूँ, five fifty four multiply by six, चौ चौ को चौबीस के चार हाथ में दो और छः पच्चीस तीस दो बत्तीस, मीन्स तीन सौ चौबीस सेकेंड हो जाएगा, तीन सौ चौबीस सेकेंड हो जाएगा। तो अभी हमको प्रीसेट की वैल्यू चाहिए क्योंकि 100 मिली सेकेंड का timer है। तो मैं एक और फार्मूला बताया था, preset value equal to ten multiply by desire वैल्यू इन सेकेंड में। ये मैं कैसे लिख रहा हूँ, ये LECTURE नंबर 14 को विजिट करिए, काफ़ी अच्छे से पता चलेगा क्योंकि मैंने सब कैलकुलेशन करके दिखा रखा है। वहाँ पे 324 सेकेंड है, three two four multiply by ten कर देंगे, जैसे कि ten desire second, ten multiply by तीन सौ चौबीस सेकेंड है, तो ये थ्री टू फोर जीरो। अब प्रीसेट की वैल्यू कितनी मिल गई, थ्री टू फोर जीरो, तीन हज़ार दो सौ चालीस। तो के की वैल्यू क्या पर पुट करें, तीन हज़ार दो सौ चालीस। अब यहाँ से ये कौन सा timer, timer टी टू, यहाँ से timer टी टू से आप एक आउटपुट ऑन करा लो, वाई टू मैं ऑन करा लेता हूँ, मीन्स ये हमारा आउटपुट एक घंटे के बाद ऑन होगा। उम्मीद है कि आप लोग समझ पाए हैं। ये हमारा जो आउटपुट है, ये जैसे ही एक्स जीरो को प्रेस करेंगे, एक्स जीरो को प्रेस करने के एक घंटे के बाद ये हमारा आउटपुट ऑन होगा। लेकिन कई लोग, मतलब मैक्सिमम लोगों को ये पता नहीं चल पाता कि टाइम को एक्सटेंड कैसे करते हैं। वो लोग बस पाँच सेकंड, दस सेकंड और पंद्रह सेकंड, बीस सेकंड या फिर इसी में इतना ही तक वो रेंज में फैले रहते हैं, या फिर maximum thirty second, one minute, minute में भी मैक्सिमम लोग नहीं जाते हैं प्रोग्रामिंग के दौरान कि मिनट में, अगर मिनट में हम वैल्यू समझते हैं के की वैल्यू अगर मैं दो सौ पुट कर देता हूँ, इसका मतलब ये ट्वेंटी सेकेंड चलेगा। मैं बोल दूँ फाइव मिनट के लिए हमको timer बना, बनाना है, पाँच मिनट के बाद हमारा timer आउटपुट ऑन हो, तो फिर उनके लिए प्रीसेट वैल्यू कैलकुलेट करना डिफिकल्ट बन जाता है कि कैसे कैलकुलेट करेंगे। लेकिन उम्मीद करता हूँ आपको कोई डिफिकल्टी नहीं होगी, क्योंकि LECTURE नंबर फोर्टी फोर्टीन विजिट किए होंगे तो फिर आपको बहुत अच्छे से आइडिया हो जाएगा। कोई भी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, चाहे वो हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए क्यों ना हो, या फिर टेन मिली सेकेंड timer के लिए क्यों ना हो, या फिर वन मिली सेकेंड के लिए क्यों ना हो। तो ये टाइम एक्सटेंशन, दो मैंने timer को कैस्केडिंग किया और टाइम को एक्सटेंड कर लिया। अब हमारा timer एक घंटे के लिए चलेगा। यहाँ पे 3240 मैंने यूज किया, यहाँ पे मैं बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ भी यूज कर सकता था मैक्सिमम। तो यहाँ पे कितना हो जाता, अब हमारा चौवन दशमलव छः प्लस चौवन दशमलव छः मिनट का एक timer बन जाता इतना। तो छः छः बारह का दो, चार चार आठ एक नौ और पाँच पाँच दस, मीन्स एक सौ नौ दशमलव दो मिनट का ये timer बन जाएगा। अगर मैं इस, इसके भी रेंज पे मैक्सिमम वैल्यू हम सेट कर दें तो हमारा ये timer एक सौ नौ दशमलव दो मिनट के बाद ये आउटपुट को ऑन करता। अगर मैं आपको बोल दूं कि एक ऐसा प्रोग्राम बनाइए जो हमारा आउटपुट दो घंटे के बाद ऑन हो, ठीक है, जैसे कि आप अलार्म बना, अलार्म के लिए प्रोग्राम बनाते हो कि जैसे ही मैं अब सोने जा रहा हूँ, दस बजे रहा है, मैं सोने जा रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि अलार्म हमारा तीन बजे बजे, तो आपका डिफरेंस पाँच घंटे का बना, ठीक है। तो आप जैसे ही अलार्म लगा के सो गए उसके पाँच घंटे के बाद बजना चाहिए, तो पाँच घंटे का टाइम एक्सटेंस होना चाहिए ना। अगर आप ये timer यूज कर लिए तो ये तो सिर्फ चौवन दशमलव छः मिनट के लिए ही चलेगा, चौवन दशमलव छः मिनट के लिए चलेगा, तो पाँच घंटा बनेगा कैसे?
तो पाँच घंटे बनाने के लिए इसी तरह हमको एक circuit और यहाँ पे timer यूज करना पड़ेगा। जब तक हम timer यूज करेंगे तब तक, जब तक कि हमारा पाँच घंटे का टाइम आ ना जाए, ठीक है। तो ये, ये टाइम का क्या है, timer का कैस्केडिंग है। कैस्केडिंग का मतलब होता है फर्स्ट का आउटपुट सेकेंड के लिए इनपुट का काम करें, तो उससे हम कैस्केडिंग प्रोसेस बोलते हैं, कैस्केडिंग बोलते हैं। अब देखिए इस timer का जो आउटपुट टी, टी वन है, तो टी वन का आउटपुट हमने यहाँ पे यूज किया, तो इस timer के लिए क्या है, इस timer के लिए ये टी वन तो इनपुट का काम करेगा ना जी। जब ये टी वन एक्टिव होगा तभी ना ये timer चलेगा। तो ये timer टी वन क्या है, इसके लिए इनपुट है, ठीक है। तो फर्स्ट का आउटपुट, इसका आउटपुट ये है और इसका इनपुट ये है, मीन्स फर्स्ट का आउटपुट सेकंड के लिए इनपुट का काम करें, उसे हम कैस्केडिंग बोलते हैं। तो आप timer की कैस्केडिंग करके टाइम को एक्सटेंशन कर सकते हो, मीन्स टाइम को एक्स, अ, बढ़ा सकते हो। उम्मीद है कि आप लोग इस टॉपिक को समझ पाए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने अभी चार पॉइंट बताए। On delay timer, मैक्सिमम लोग बोल रहे थे कि off delay circuit है, on deley circuit है, हमको वहाँ पर मतलब नहीं समझ में आ पाता है कि on deley circuit बोल रहे हैं, क्या इसका मतलब है, off delay circuit बोल रहे हैं कि इसका क्या मतलब है, टाइम एक्सटेंशन कैसे करेंगे। कई लोगों को तो ये पता नहीं हो पाता है कि टाइम एक्सटेंशन कैसे करेंगे। उम्मीद है कि आप लोग देखेंगे तो आपको कंफर्म हो गया होगा। मैं इस पे बेस्ट क्वेश्चन बना के रखा हूँ जो आपको, ए, LECTURE नंबर और इसके बाद जो LECTURE नंबर 16, 13, अ, 16 और 17 में मिल जाएगा। आप उस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, अगर नहीं सॉल्व होता है तो प्लीज़ हमसे बताएं, मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाऊंगा। अभी हमारा दो LECTURE theory पर बन गया है और मैं इससे ज़्यादा बनाऊंगा तो आप लोगों को भी थोड़ा सा अजीब लगेगा, क्योंकि लगेगा कि आप लोग कितना theory पढ़ा रहे हैं सर। तो मैं अभी अब, अब नेक्स्ट LECTURE में आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताऊंगा, कुछ क्वेश्चन इजी सॉल्व करूंगा ताकि आपको आइडिया लग जाए। जैसे ही आइडिया लग जाता है तो LECTURE नंबर नेक्स्ट LECTURE में हम कुछ एडवांस लेवल पर प्रोग्रामिंग करेंगे जिसमें timer का यूज करके, ताकि आपको समझ में आ जाए। उसके बाद भी अगर आप जो मैंने क्वेश्चन दिया है उसको सॉल्यूशन देखना चाहते हैं अगर, तो उसका भी सॉल्यूशन देख लेंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, काफ़ी ज़्यादा आपका timer का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग timer में कहीं नहीं फंसेंगे अगर दो LECTURE आने वाले क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख लेते हैं और या में भी जो मैंने pdf दिया उसका सॉल्यूशन देख लेते हैं, तो उम्मीद है कि आप timer में कहीं नहीं फंसेंगे और आप किसी को बता सकते हैं, इतना आपके अंदर एबिलिटी हो जाएगी। दोस्तों वीडियो समाप्त करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो से रिलेटेड किसी तरह का सुझाव या शिकायत हो तो हमें ज़रूर बताएं, कमेंट में लिख के मैं उसको सुधार करूंगा। नमस्कार दोस्तों।